तो देखो बेसिकली जो रॉड का जो इक्लिब्रियम है यहां पर तो बेसिकली यह जो रॉड है इसका जो मानलो इक्लिब्रियम के लिए हाना हरो keeps no तो आलग अलग टेंशन पोर्स आ रहा है यहां पे लगsource मॉडल रस है तो एक्स'tेंशन अलग अलग represent धना है ज़रूरी थोजीना है कि तो दटीना है कि 9 Second यहां पर सेम आएगा लेंक तो दोनों का सेम है ठीक है तो मानलों मैं बोलूंगा के टेंशन इन यह बोसुत है न कि stress is equal to young's modulus into tension लो इस है तो मानलों जो stress आ रहा है तो मानलों जो stress आ रहा है किसके उपर मानलों स्टील के ऊपर स्टील मैं स्टील मैं टेंशन मानलों टी एस तो फिर area of process क्या है एस गिवन इन दो क्वेश्चिन एरिया प्रॉस्टिशन वहापे एस होगा एस सब्सक्राइब इस सब्सक्राइब इस कॉपर का एसी है ना बच्छो तो दाट इस इक्वल तू यंग्स इन्टो पैल कि लेंग्ट सब्सक्राइब दोनों का लिक्स सेम है तो इसलिए कैपिटल लोगना है थैना इसी मिलार्ली और कॉपर फॉर स्टीड से ऑफटैब लीए फॉर कॉपर इसी मिलारी फॉर कॉपर एव similarly for copper, copper के लिए हम लेख सकते हैं, tension brought by copper by area of procession of copper is equal to is equal to Young's modulus of copper into change in length add copper by length of copper stress is equal to Young's modulus into strain है ना बच्चों? yes sir yes sir समझवार है ना बच्चों? yes sir सबको समझवार है ना? yes sir अच्चा ये steel वाला equation है तो steel में total change in length कितना हैगा delta L steel that is equal to T S L by A S Y S था ये total change in length of steel है समझवार है ना? total change in length of steel है ठीक है ना? अब similarly बच्चों similarly similarly क्या हो रहा है? similarly क्या है ठाथ झाल है भी कितना है रहा है झाल कि ख्क्रेबाझाण भी कर रहाँ तूंग है भी कर रहा है मैं civilization है ना भी कर बच्चों दो है शो प्रथा टेल्टा एल चेंज इन लेंग्टिन कॉपर इस वर्टू टी सी इन्टू एल बाइए सी इन्टू यसी था नहीं लेंग्ट आफ कॉपर क्या है एन्टू इस सी इन्टू एल वाइए सी इन्टू यसी की खताओ कि खताओ अंग्टू जो श्राओ इन्टू है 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 ठीक है अब यह जो है यहां पर इंप्लाइज अब देखो जरूरी थोड़ी ना है कि यह दोनों लेंग्ट से होगा इसलिए यह पूचा है क्वेश्चिन में इसलिए क्वेश्चिन जो है है ना बचों इसलिए इसलिए क्वेश्चिन ने यह पूच लिया है क्वेश्चिन ने क्वेश्चिन ने क्या पूचा है कितना फोर्स लगाएंगे तो रहेगा होरीजंटल इसी लिए होरीजंटल रहने के लिए क्या होना चाहिए कि दोनों तरव का लेंग्ट से होना चाहिए ना यह सर्फ कॉपर के साइड का सबको समझ वारा ना वच्चों इस तो बस शदाव ने दिया श्वायम श्वायम ने तो एंसर नहीं दिया क्या प्राइब राजश्री क्या बोला है कि कितना फोर्स अपले करना पड़ेगा ताकि रॉड जो है वो जाएगा होरीजंटल रिमेंज पोरिजंटल है ना तो बेसिकली क्या हो रहा है बार को होरीजंटल रहने के लिए दोनों तरव का लेंक सेम होना जरूरी है लेकिन इ है तो अगर ना मैंने दोनों तरव का लेंग्ट क्या लिया है कैपिटल लेंग्ट भी थाइनली अगर ना होरीजंटल रहना है तो दोनों तरव का वर्टिकल लेंग्ट सेम वहना चाहिए समझवा है न बचों Yes Sir Mr.lis वहाना था करेंख्यकिय टू फटो होरीजंटल रॉड को होरीजंटल रहने के लिए पॉर होिजन्टल रॉर विमेंन होरिजन्टल क्या होना चाहिए सेम होना चाहिए है ना मैं मान चबता हूं कि L plus delta L S should be equal to L plus delta L C implies delta L S is equal to delta L C समझ मैं है न बचो that implies इसका ये मतलब है कि T S L upon A S Y S is equal to UTCL upon ACYC, LL cancel, समझ मैं न, LL cancel implies tension by steel to tension at copper should be equal to ASYS by ACYC, तो ये tension का ये ratio आने के लिए, मुझे basically कुछ force F लगाना पड़ेगा, तो अगर मैं कुछ force F नहीं लगाऊंगा, तो tension का ये ratio नहीं आएगा, ठीक है न, है न, तो force कहां पर apply हो रहा है, तो basically force कहां पर apply हो रहा है, basically बच्चों, time हो गया, basically force कहां पर apply हो रहा है, at a distance X from steel, as you can see in the diagram of the question, we have to apply force at some distance X, at some distance X from steel, from steel, है न, बच्चों, ये सर, ये सर, ये सर, ये सर, ये सर, तो basically हमें force apply करना पड़ेगा, add some distance X from steel, ऐसे apply करना पड़ रहा है न, add some distance X from steel, ठीके न, ओके, अरे rod अगर horizontal equilibrium में है बच्चों, अगर horizontal equilibrium में है, तो उसके लिए, for horizontal equilibrium of rod, है ना, बच्चों, rod के horizontal equilibrium के लिए, है ना, उसके ओपर net force जीरो है, लेकिन उसके ओपर net torque भी तो जीरो हाना चाहिए ना, yes sir, for horizontal equilibrium of rod, है ना, since the rod is in equilibrium, है ना, it is in translational as well as rotational equilibrium, तो for rotational equilibrium net torque on rod should be equal to zero, तो मान लो net torque अगर 0 है तो मैं rod के कोई भी point के about net torque ले सकता हूं यहां पर, yes sir, तो मान लो मैं क्या करूंगा ना यहां पर, बच्चों, मैं क्या करूंगा ना यहां पर, मैं, यह जो point है ना बच्चों, यह जो point है ए, इसके अबाउट net torque ले जाओंगा, इसके अबाउट net torque ले जाओंगा, इसके अबाउट net torque 0 होना चाहिए ना, मैं बोज़ जबता हूं, for rotational equilibrium of rod, for rotational equilibrium of rod, net torque on rod, net torque on rod about any point A, should be 0, तो net torque है ना, about any point, about any point on rod, है ना, should be 0, तो हम torque about point A भी ले जाओंगा, 0, implies torque on rod, with respect to A, with respect to point A, will equal to be 0, अच्छा, A के अबाउट, force F का कौनसे torque हा रहा है, clockwise torque, force into perpendicular distance, clockwise torque को मैंने positive लिया, MG का torque, A के अबाउट, एक अबाउट, एक अबाउट, एक अबाउट, तो फिर प्लस, मैंने clockwise, है ना, clockwise को मैंने positive लिया, MG का भी तो clockwise torque हा रहा है, तो उसको भी पॉजिटिव लेना पड़ेगा, MG into L बाईट, लेकिन ये जो tension TC है, इसका torque point है कि अबाउट, एक अबाउट लेना पड़ेगा negative, तो उसका torque कितना आएगा, tension into perpendicular distance, एस स्टी सी इंटू L, है ना, शुड वी इकॉल टू जीरो, शुड वी इकॉल टू जीरो, ठीक है ना, अब देखो जो, इसमें कुछ सिंप्लिफिकेशन से है, X को निकालने के लिए, I know that T S by T C, T S by T C is equal to A S Y S Y A C Y C, और हमें यह पता है कि T S plus T C जो है, that is equal to M G है, T S plus T C क्या होना चाहिए, M G होना चाहिए, है ना, तो अगर मैं T C common ले जाऊंगा दोनों से, अगर मैं T C common ले जाऊंगा तो मुझे क्या मिला है, 1 plus T S upon T C, which is equal to M G, समझ भाए है ना, ठीक है, तो that implies, है ना, T C whole into 1 plus T S upon T C, क्या है, A S Y S by A C Y C, A S Y S by A C Y C, this is equal to M G, अब मुझे T C का value मिलगा है M G के terms में, T C is equal to M G, whole divided by 1 plus A S Y S by A C Y C, समझ भाए है ना, बच्चों? अब इसको मैं अगले पेज में कॉपी पेस्ट करता हूँ, कॉपी हुआ, फेर पेस्ट हो गया, अरे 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 वह कॉपी पेस्ट नहीं हुआ, और एक उक्वेशन है मेरे पास, पिछरे पेज में, इक उक्वेशन है, इसमें क्या करूँगा बेसिकली, इसमें में क्या करूँगा बेसिकली, यह जो एक्वेशन है ना, यहां पर टीसी का वैलिव पूट कर लेंगे, तो मुझे हमें मिल जाएगा एक पर टीसी का वैलिव इंप्लाइज एफ इंटु एक्स प्लस एमजी एल बाइटू माइनस टीसी टीसी कितना होगा, एमजी बाइवान प्लस एएस वाइएस बाइएस ही वाइस ही वाइस ही है ना, होल इंट औल इंट ल इंट जिव जिवी एक लिव इंट एक लुक्स देझस टीसों एक्न हैसे एका ys into l is equal to 0 implies fx is equal to mgl mgl whole into mgl whole into a c y c by a c y c plus a s y s minus 1 by 2 minus 1 by 2 इंप्लाइज एक्स एक्स कितरा होगा अभी एक्स का वैल्यू आगे एंची एल बाइएफ mgl by f mgl by f mgl by f mgl by f whole into a c y c plus a c y c plus a s y s divided by two times of lc m लेने के बार a c y c plus a s y s तो एक्स का वैल्यू कितना रहा है कितना इजी एंसर है देखो mgl by two f that's all it is not dependent on area of cross section and young's modelers of any of the rods है रिजल्ड देखो कैसे आ रहा है जो area of cross section और young's modelers दोनों रोड का दिया था स्टील और copper का इना उसके उपर dependent ही नहीं है कि सब्सक्राइब है ना कि इस एक लिए सब्सक्राइब एक अच-ध्याइब लिए की फ्याइसरे शरह है कि आप तो आएगा यस सब्सक्राइब तूं क्यों ने बोल रहत है अभी ज़क्तर कोई कोई नी बोला इत्तों सिर्फ सोहन्शू हम बोला बाकी लोग क्या कर रहे हो बाकी लोग क्या कर रहे हो बस जो बोला गया बस हो गया MGL by F यह कितना हो जाएगा by 2F A C Y C है ना minus A S Y S extended formula A C Y C plus A S Y S clear समझो है ना पच्चों? Yes sir जो बच्चों फिर बढ़िया है समझ में है तो बहुत बढ़िया है कि है ना आज का क्लास यहां पर कतम है मैं चलूंगा अभी Thank you sir Thank you sir Bye Thank you sir Thank you sir Thank you sir Thank you sir